तिर्षाओ को तो कि याश्य विलकुम तो किषेशन की जाए जाए आज की रेस्पी आपको अच्छे लगे तो प्लीज रेस्पी को लाइक कीज़ेगा और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो देखते हैं आज हम पर्मल की मिठाई को किस तरीके से बनाते हैं पर्मल की मिठाई बनाने के लिए हमने ये 500 गिराम पर्मल लिया है करना है इसका हलका सा किनारा काटेंगे और इसे बीच में से इस तरीके से चीरा लगाएगे और इसके बिल्कुल इसे खाली कर देंगे हाथ उंगली की हल्प से इसे में बिल्कुल खोकला कर लूंगे इसे में उंगली इसके हल्प से से बिल्कुल खाली कर लिया है सब भी पर्मल उपर से उसका इस तरीके से कर लीजे सभी ये देखिए सभी परमल हमने अंदर से बिल्कुल खोकले कर दी, इस खरी और इसके लिए बॉयल करेंगे बोईल करने के लिए मैंने ये भीगोने में पानी राल के बोईल किया हुआ है सभी परमल इसमें हम डाल देंगे करीब पांच मिनिट के लिए हम परमल को पानी में उबालेंगे इतने परमल उबलते हैं इतने हम चासनी की तैयारी कर लेते हैं 200g काड़ी, 700g चासनी , 1Tी चानी, 52-500g 1Tी पानी यूज किया है, 1Tी पानी यूज किया है, चासनी, तैयान जुभए है, इतने इतने पड़ए हैं और गभी के हुएं nombreux . . चासणी दूरी भी थिक नी थिक नी थोड़नी को ऐना है , crypti सो अबालना भी पत्रय ना थे क क्डिल दूदा है . अब परमल भी ना चांड लिया है। जब तक परमल इसमें जाकर फोड़ा ट्रांस्परेंट ना हो जाया है हलकी हथों से चलाईए और इसे बिल्कुल अच्छे से ट्रांस्परेंट होने देजिए चास्नी जो परमल के अंदर हमें फिलिंग बनानी है परमल के लिए पैन को गर प्रीइट किया हुआ इसमें हम मावा एड कर देखे, मावा जो है वो हमने लिया है 200-200 गिराम मावा इसे बिल्कुल ओ फ्लेम पे अच्छे से हम भूनें गें घर में बजार्सी भी ले सकते हैं पर घर में भी मावा पराम से बना सकते हैं मावा भून लिया है, जादा नहीं भूनना है, करीब हमने कोई 2-3 मिनिट के लिए मावा भूना है, गैसा मॉफ कर देंगे, और इसे ठंडा करके ही, इसमें हमें भूरा चीनी जो भी है, अगर गरम मावे में आप चीनी भूरा एट करेंगे, तो यह पानी छोड़ देंगे, यह 500 गराम मावा था, हमने इसमें 100 गराम भूरा लिया है, आपको जितना मीठा पसंद हो उसी साफ साप ले सकते है, पूरा में इस मावे में एट कर दूंगे, यह लाइची पॉर्डर है, आदा चम्मच, यह भी इसमे एट कर देंगे, यह हमने चिरोंजी ली है, चिरोंज पर्मल के लिए हमने फिलिंग तैयार कर लिए है, बिलकुल अब हम पर्मल ले देख लेत्य एक, और आप धेख सकते हैं, कि पोड़ा बारीं हो घंचाल, पिलेंगे तो आप उसे निकाल लेंगे मेग एक पर्मल को निकाल लूंगी सिर्ट्रेनर में ताक कि क्या है कि उसमें चास्ट om They Ne flatter सबी पर्मार थंडे हो गए हैं मैं एक पर्मार लूँगी बहुत अराम क्योंकि इसके अंदर मावा फिल कर देंगे और इसे में प्लेट में इस तरीके से सजा देंगा कि इसमेना हम बला मेट परता है सबया कि परमल की मिठाई हमने इस तरीके शल्या कर ली है देखा हम ने कितनी असानी से घर में परमल tadi टाय कर लाक है आप ही थोड़ा तहां से गडीए मिठाई गर में यहां हो द शुक्त ऑखें पर्मल के मिठाई बनाने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि पर्मल बुकु फ्रेश होने सही है जब आप उससे चासने में बोयल करेंगे तो उससे बहुत साफदानी से निकालिए इससे क्या होगा कि उसके अंदर फिलिम बहुत अच्छे से हो जाएगी इस आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर पूछेगा वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज रेसिपी को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा बैल आइकन भी लबाना मत भूलेगा ताकि मेरी आने व